Hello guys, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है candle wax prediction on water. और आज हम देखेंगे कि आपके पर्सन जो है हम्म एक्चुअली में क्या फील करते हैं एंड उनका फाइनल डिसीजन आपकी तरफ किस तरह से होगा, ठीक है, वो फाइनली क्या एक्शन लेने वाले हैं आपके लिए। So of course it will be a timeless collective for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, Instagram में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my another channel. So let's get started. इस दौरान आप अपने पूरी तरह से फोकस अपने PARTNER पे रखिएगा, ठीक है। जिस इंसान के लिए आप चाहत रखते हैं उसी के लिए रखिएगा, ठीक है। आपके मन में आपके एक्स रिलेशनशिप्स हो सकते हैं, आपके प्रेजेंट भी हो सकते हैं, लेकिन जिसके लिए आप पर्टिकुलर जानना चाहते हैं उन्हीं का आपको फोकस करना है। लास्ट में हम with the help of dice prediction भी हम देखेंगे, okay. So universe with guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में उनके PARTNER जो है किस तरह से उनके लिए फीलिंग्स रखते हैं एंड उनका अगला डिसीजन किस तरह से होगा। Universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction. Thank you universe, thank you spirits and thank you guides. Hmm, देखो यहाँ पे एक लोटस या लिली की पत्ते यहाँ पे है, ठीक है। सो जनरली लीव्स जो पत्ते होते हैं वो क्या सिग्निफाई करता है? फर्टिलिटी, ठीक है। पत्ते अगर नहीं हैं तो कहीं ना कहीं पे फूल भी नहीं आएँगे, फूल भी नहीं आएँगे तो वहाँ पे फल भी नहीं होगा, ठीक है। सो फर्टिलिटी, ग्रोथ, अबंडेंस यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन यही चाहते हैं, ठीक है। Maybe they are at the top of their career, या हो सकता है कि ये इंसान ऑलरेडी सेटल्ड हो, ठीक है, अपने जो प्रोफेशनल जगह पे है वो सेटल्ड हो, लेकिन एक चीज़ का कमी है उनके ज़िंदगी में, वो है एक ऑनेस्ट रिलेशनशिप का, ठीक है, संबंध का, जो संबंध उनके ज़िंदगी में हम्म कहीं ना कहीं पे एक रिक्वायरमेंट है। फॉर एग्जांपल अगर आप कई जगह पे नौकरी करने जाते हैं, जॉब करने जाते हैं, आप एप्लीकेशन देते हैं, तो हर एक जॉब का, ठीक है, हर एक, ठीक है, पोस्ट का एक रिक्वायरमेंट होता है कि कैंडिडेट्स को इस तरह का होना चाहिए क्वालिफिकेशन, वरना नहीं हो पाएगा। रीजनल लैंग्वेज जानने चाहिए, ये होने चाहिए। सो कहीं ना कहीं पे उनके ज़िंदगी में एक रिक्वायरमेंट, ठीक है, है। क्या रिक्वायरमेंट है? एक ऑनेस्ट, एक careful, sorry honest very nurturing relationship का, ठीक है। और ये इंसान जिसके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं वो ऐसे इंसान है, वो किसी को भी अपने ज़िंदगी का बहुत बड़ा अहम हिस्सा बनाना नहीं चाहते जब तक वो कंफर्म्ड ना हो जाए। तो ये इंसान काफ़ी ज़्यादा केयरफुल है अपने पर्सनल रिलेशनशिप का डीलिंग्स को लेके, ठीक है। मुझे दिख रहा है यहाँ पे एक पक्षी, ये इंसान और एक हार्ट, दोनों मिला के एक हार्ट ही हुआ है। हम्म। सो आई डू फाइंड कि this person wants to give full and final commitment towards you, क्योंकि जो उनको हासिल करना था, जो उनको तजुर्बा करना था, वो उन्होंने कर लिया है। आपके पर्सन के साथ आपके एज का डिफरेंस हो सकता है, सो मैच्योरिटी लेवल का डिफरेंस है, अंडरस्टैंडिंग का डिफरेंस है, ठीक है, पर्सपेक्टिव, नज़रिया का डिफरेंस है। जिस तरह से आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाते हैं, ऑब्सेस्ड हो जाते हैं प्यार में, उतना ही वो अपने आप को कंट्रोल्ड में रखते हैं, ठीक है। उस तरह से मुझे दिख रहा है। यहाँ पे एक वृक्ष जैसे यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। सो, ये इंसान जो है अपने फैमिली का वैल्यू, अपने जो पूर्वज है उनका जो जो भी रीति रिवाज होते आए हैं, उनका फैमिली का रूल्स, रेगुलेशन, ट्रेडिशंस, ये सब मेंटेन करते हैं, मतलब वेरी ऑर्थोडॉक्स नेचर, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये इंसान जो है ना अपने खानदान का हर एक परंपरा को फॉलो करना जानते हैं। तो इसके हिसाब से ये इंसान को अपनी ज़िंदगी में ऐसे PARTNER चाहिए, इवन शायद वो आपसे भी कहते हैं उनके जीवन में ऐसे PARTNER चाहिए जो उनके फैमिली के रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से चले, ठीक है। क्योंकि मुझे अच्छा यहाँ पे देखो रूफ टॉप बना है, छत बन गया है। छत बनने से ही मतलब क्या है, प्रोटेक्शन है। कैन यू सी, मैं यहाँ पे इसको चीज़ को चेंज नहीं कर सकती वरना ये हिल जाता है फिर। ये देखो there is a form of V और अ टेंट शेप, ठीक है। सो कहीं ना कहीं पे ये इंसान अपने रिलेशनशिप को हंड्रेड परसेंट, अगर ये रिलेशनशिप आप ही के साथ ऑफ कोर्स, ये इसको प्रोटेक्शन देना चाहते हैं, प्रिजर्व करना चाहते हैं। जिस तरह से सैंक्चुअरी में प्रिजर्व होते हैं बहुत सारे एनिमल्स जो इस दुनिया से, ठीक है, चले जा रहे हैं और उनको शायद नहीं देखने के लिए मिलेगा, तो वो सारे एनिमल्स को, बर्ड्स को सैंक्चुअरी में रखा जाता है, उनका स्पेशल केयर एंड प्रोटेक्शन दिया जाता है, ठीक है। उसी तरह से ये इंसान आपको स्पेशली प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है, इस रिलेशनशिप को, इस संबंध को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। यहाँ पे देखो फिर से तोरण बन रहा है, what I can say is like that, तोरण यहाँ पे फिर से बन रहा है।
तोरण जब भी आ जाता है रीडिंग में तो काफ़ी ज़्यादा शुभ संकेत भी लेके आता है। कुछ दिनों से आपको शुभ समाचार मिलने का योग है। आगे भी आपके पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, आपको शुभ समाचार भी मिल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मुझे एक्स दिखाई दे रहा है। Maybe for many of you, बहुत सारे लोगों के लिए ये आपके एक्स PARTNER हो सकते हैं। ओके, एक्स इज फॉर्म्ड, या ये PARTNER एक समय में आपको रिफ्यूज़ कर दिए थे रिलेशनशिप में। ठीक है, रिफ्यूज़ल हुआ था, रिजेक्शन हुआ था, मैंने मे बी आपने कर दिया, इन्होंने कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, व्हाटएवर। यहाँ पे टेलीफोन फॉर्म हो रहा है। So telephone means of course call is going to come towards you. ठीक है, रिंग कभी भी बज सकता है। ओके, और right, so maybe they have decided, अगर वो आपसे कुछ बात नहीं करना चाहते थे इस मामले में, तो मे बी उन्होंने फैसला लिया है कि आपको कॉल करेंगे और आपके साथ एक कन्वर्सेशन, मतलब आपके साथ एक डिस्कशन ज़रूर होगा इस विषय को लेके। यहाँ पे पूरी तरह से एक बहुत ही अच्छा तोरण यहाँ पे कलरफुल मुझे दिख रहा है। यहाँ पे बहुत लटकान वाला तोरण यहाँ पे हुआ है। हम्म, और यहाँ पे वी शेप आ रहा है, V Y U H letters can be very important. ठीक है, the number five, the number ten is very important. Five and ten is very important. आपके पर्सन हमेशा ही हड़बड़ी नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हड़बड़ी करने से ही ना लॉस या डैमेज सबसे ज़्यादा होता है। So they don't do it in a hurry, मतलब बहुत जल्द जल्द नहीं करना है। ठीक है, उनको पता है। यहाँ पे एक एरो फॉर्म हो रहा है, आप खुद ही देखो, एरो इशारा, इशारे में, ओके ठीक है, इशारों इशारों में ये इशारा कर रहे हैं, कुछ पॉइंट आउट कर रहे हैं, कुछ मे बी वो अपने ही फॉल्ट को फाइंड आउट कर रहे हैं कि मैं कहाँ पे गलत था, मैं कहाँ पे गलत थी, आप कहाँ पे सही थे, ठीक है, और वो कहाँ पे गलत थे। मे बी उनके इतना ज़्यादा मोह माया में वो आ गए थे पैसे को लेके या कोई और रिलेशनशिप को लेके, ठीक है, कि वो अंधे हो चुके थे। They were literally blind about the sympathy that you had shown. जो सिंपैथी आपने शो किया, ठीक है, वो कम्प्लीटली अनअवेयर थे, समझ नहीं आता था उनको इतना ज़्यादा। और दूसरा चीज़ है, उनको दिखाई भी नहीं दिया। जब दिखाई नहीं दिया, जब समझ में ही नहीं आया, तब आप तो उम्मीद रख ही नहीं सकते थे इस इंसान से कि वो उसी फीलिंग्स को रेसिप्रोकेट करे। समझ में आ रहा है ना आपको? ओके, सो, ये इंसान इस तरह का बिहेवियर करने के पीछे वही एक आ, मतलब वही रीज़न है, इस तरह का बिहेव करने का वही रीज़न है कि अपने आप को बहुत ही ज़्यादा पावरफुल समझ रहे थे। और जब कोई इंसान ऐसा सोचते हैं कि मैं षड्यंत्र रच सकता हूँ, मैं मैनिपुलेटर हूँ, मैं कोई भी रिलेशनशिप को, ठीक है, कन्वर्ट कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, ठीक है, मेरे लिए रिलेशनशिप बनाना और बिगाड़ना बहुत बड़ा बात नहीं है, तो ये इंसान तो कुछ भी कर सकते हैं। Y is formed over here. Maybe ये एक साल से दो साल से मे बी आप लोग ब्लॉक्ड है, मे बी आप लोग को बात नहीं होता है, बट हो सकता है कि कुछ समय, ठीक है, may be day before yesterday, मतलब जिस दिन आप देखोगे उससे एक दिन पहले हो सकता है इन्होंने आपको कहीं पे देखा हो, maybe on the social media, maybe somewhere, okay, and they want to say yes also. Y is also for yes, but वो इनडायरेक्टली आपको कह रहे हैं। ओके, ये इंसान का सबसे नेगेटिव एट्रीब्यूट्स वही दिखाई दे रहा है कि जब इनको बोलना होता है तब ना इनको प्रेस्टीज इशू लग जाता है कि मैं बोलूँ, ठीक है, मुझे ही बोलना पड़ेगा, मुझे ही आगे आना पड़ेगा, मुझे ही सब कुछ करना पड़ेगा, यही उनके लिए एक प्रॉब्लम है। बट वो आपके जो अफेक्शन है, आपके जो हम्बल एटीट्यूड है, आप जितना पोलाइट हो, अच्छे से बात करते हो, स्वीटली बात करते हो, उनको माफ़ कर देते हो, उनको उनका राह देखते हो। अगर ये आपके करंट रिलेशनशिप है, आप उनका राह देखते हो कब वो आपको कॉल बैक करेंगे, कब वो आपको बोलेंगे कि आ, मैं आ चुका है, मैं आ चुका हूँ ऑफिस से, मैं आ चुकी हूँ ऑफिस से, आप खाना खा लो, आप सो जाओ। इतना थोड़ा सा बात जब तक नहीं होता है ना, तो आपके दिल में बहुत ज़्यादा हलचल हो जाता है कि मुझे इग्नोर किया जा रहा है, मुझे कोई कांटेक्ट नहीं किया जा रहा है, मैं को मैं फ़ोन करने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन मेरा फ़ोन काट दे रहे हैं। इस तरह का शिकायत ना हो तो ये फ्यूचर में ये आपके पर्सन यही देख रहे हैं कि आगे जाके ऐसी शिकायत ना हो। ओके, कभी-कभी आपको लगता है कि yes, sometimes you had done too much, ठीक है, बहुत आपने कर दिया है, इतना ज़्यादा आपको करना ही नहीं चाहिए था, ठीक है, you should not have shown such sympathy, ठीक है, टू अ स्ट्रेंजर, क्योंकि आप तो इनको बिल्कुल नहीं जानते थे ना, ये आपसे मिलने से पहले तो एक स्ट्रेंजर ही थे ना, ठीक है, तो आपने अपना दिल कैसे दे दिया उनको। कभी-कभी आप भी रिग्रेट करते हैं, but you should not regret, ठीक है। अगर आपको इस रिलेशनशिप को मैनिफेस्ट करना है तो you should not have any regrets in your mind, ठीक है। इस तरह से मैं एग्जाम्पल में दे देती हूँ हमेशा कि ऑलवेज इट्स लाइक that, ठीक है, कि uh, रिलेशनशिप में इस तरह से होता है कि बहुत ज़्यादा अंधेरा हो तो भी एक दूसरे का फीलिंग्स का अता पता नहीं चलता, क्या होगा पता नहीं चलता, ठीक है, झगड़े हो जाते हैं, टॉक्सिक कनेक्शंस बन जाता है, ईगो इश्यूज आ जाते हैं, ठीक है। और दूसरा चीज़ है कि अगर बहुत उजाला भी हो तो कहीं ना कहीं पे मुझे इस कैंडल की रोशनी में बहुत ज़्यादा अपने आँख ना बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि मतलब मुझे दिखने में प्रॉब्लम हो जाएगा आपको। अगर बहुत आग के सामने आप चले जाओ तो आपका आँख ना थोड़ा सा ऐसा लगेगा, अरे मुझे थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है स्पष्टता से। बहुत ज़्यादा रोशनी में भी काम करना मुश्किल है, आपको पता है। बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ जो काम करते हैं स्पॉटलाइट के नीचे, वो उतना स्ट्रेस्ड हो जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पॉटलाइट, बहुत ज़्यादा लाइट भी कभी-कभी एक रुकावट बन जाता है। सो, इस तरह से आपने देखा होगा हाईवे से जब भी गाड़ी पास होता है on the right hand side, उसका हेडलाइट में थोड़ा सा स्टिकर मार देते हैं, क्योंकि ज़्यादा रोशनी से सामने वाले जो ड्राइवर होंगे, जो भी गाड़ी चला रहे होंगे, उनके आंखों में इस तरह से होगा कि रोशनी इतना ज़्यादा आ जाएगा कि एक्सीडेंट्स भी हो सकता है, ब्लर हो सकता है सब कुछ, ठीक है। So everything excessive is also not good, सब कुछ चीज़ मॉडरेशन पे होने चाहिए। एक मे बी आप लोग uh, जब बहुत ज़्यादा इंटीमेट थे या आप लोग एक बार ऐसा वो भी हुआ है कि आप लोग ऑनलाइन में बहुत कुछ खाना ऑर्डर किए थे। This is like a person who is delivering food, ठीक है। हो सकता है कि आपके पर्सन का कुछ ऐसे बिजनेस हो जहाँ पे वो फूड डिलीवरी करना, मतलब उनके पास स्टाफ है, एम्प्लॉयज़ है जो उस तरह का इंडस्ट्री में है, वो फूड एंड कैटरिंग इंडस्ट्री में भी हो सकते हैं, मे बी फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज में भी हो सकते हैं। Okay, alright, I can see your person sitting quietly, थोड़ा सा शांत होके बैठे हुए हैं, सोच रहे हैं, आगे भी उनको आना है और सोचना भी उन्हीं को है। और मेरे हिसाब से अगर देख देखना हो, मतलब अगर देखो तुम, तो उस तरह से मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं पे आपको इतना हड़बड़ी नहीं मचाना चाहिए, आपको उनका एक्शन के लिए थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए कि ये क्या आखिरकार क्या चाहते हैं, क्या करना है इनको। हम्म। सो उन्होंने उस तरह से महसूस किया है कि जब भी ये मतलब नींद से जागते हैं और जब भी ये अपना दिन की शुरुआत करते हैं, ठीक है, तो उनको ऐसा ज़रूर महसूस होता है कि काश आप अपने उनके सामने होते तो आप उनको अच्छा से मैनेज कर पाते, ठीक है, और आप उनके ज़िंदगी को संभाल पाते at least, because there is no one like, ठीक है, देखो, अपना लाइफ PARTNER के जगह कभी भी पेरेंट्स नहीं ले सकते और पेरेंट्स के जगह कभी भी लाइफ पार्टनर्स नहीं ले सकते, ये तो मानना ही पड़ेगा। जो अपने ज़िंदगी में एक खास जगह जिसको जो हम देते हैं उसी का वही होता है। हर एक रिलेशनशिप का स्टेटस एंड इक्वेशन डिफरेंट है। ओके, सो उनको एक लॉयल PARTNER चाहिए, फेथफुल PARTNER चाहिए और आपको चाहिए एक कमिटेड डेडिकेटेड रिलेशनशिप। ठीक है, वही सच्चाई है और वही हकीकत है और इसीलिए ये इंसान फाइनली आपको अपना बनाने के लिए तैयार है। ऑफ कोर्स हम देखेंगे with the help of dices. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो अपने PARTNER के लिए क्या सोचते हैं, उनके PARTNER उनके लिए क्या फैसला लेना चाहते हैं। Okay, just a second guys. हाँ, ओके, सो आप दोनों के रिश्ते में मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि there were lots of struggles, there were lot of challenges. यहाँ पे हमेशा ही मुझे दिख रहा है कि बीच में कोई ना कोई ऐसा आ ही जाता है और आप एक, अ, मतलब एक गलत, अ, पोजीशन आपको मिल जाता है। मतलब सब कुछ के, सब कुछ चीज़ों के लिए आपको ब्लेम दिया जाता है, उसके लिए फाइट हो जाता है। ठीक है, फिर आप लोग अपने जो पुराने यादें हैं उससे आप लोग जोड़ जाते हो, फिर फुल स्टॉप आ जाता है। ठीक है, फिर स्टार्ट होता है रिलेशनशिप में। तो उस तरह का मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं पे there is always a start, there is always an end, इस तरह का रिलेशनशिप चलता आया है। और कुछ लोगों के लिए अगर ये रिलेशनशिप एकदम न्यू है, ठीक है, तो ये इंसान थोड़ा सा आपका एटीट्यूड, आपका एक्सप्रेशन आपको समझने की बहुत लगातार कोशिश कर रहे हैं, बहुत क्वाइटली सोच रहे हैं, शांत दिमाग पे सोच रहे हैं। और अगर ये आपके एक्स PARTNER हैं, ठीक है, तो मुझे दिख रहा है इनकी इस तरह का मतलब मंगल का एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मुझे लग रहा है, जहाँ पे ये किसी को भी आपके सामने प्रकट नहीं होने देंगे। अगर आपने इनके बिना किसी और के साथ भी रिलेशनशिप रखा तो भी ये रोकने की कोशिश करेंगे, जहाँ पे इनको आगे आना चाहिए और आपको समझाना चाहिए। दूसरा चीज़ है, अगर आपके पर्सन ऑलरेडी किसी और जगह पे मैरिड है या एंगेज्ड है, ठीक है, या वो किसी और से शादी कर चुके हैं, सो उस केस में मुझे दिख रहा है थर्ड पार्टी आपके पर्सन की वाइफ है या हस्बैंड है, जो उनको आपके तरफ आने नहीं देना चाहते और वो भी उस पैथेटिक रिलेशनशिप में रहना नहीं चाहते। So this is all about today's reading guys. I hope you like it and if you like please do share and subscribe.